गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। प्यारे बच्चों, आज हम सीखेंगे सेमी मॉडल्स के बारे में। सेमी मॉडल्स जिनका दूसरा नाम marginal MODALS भी कहते हैं इनको हम, और प्यारे बच्चों इनको हम DEFECTIVE VERBS भी कहते हैं। ये हमारा टॉपिक रहेगा आज का। प्यारे बच्चों, प्योर मॉडल्स के बारे में हम पिछले छह वीडियो लेक्चर में हम सीख चुके हैं और ये हमारा लास्ट वीडियो लेक्चर रहेगा मॉडल के ऊपर। और सबसे पहले तो हम देखते हैं प्यारे बच्चों कि सेमी मॉडल्स कौन-कौन से होते हैं। ये होते हैं ऑट टू, दूसरा मॉडल होता है प्यारे बच्चों DARE, तीसरा होता है NEED, और चौथा मॉडल होता है हमारा USED TO। ये हमारे सेमी मॉडल्स होते हैं प्यारे बच्चों। अब इनको सेमी मॉडल्स क्यों कहा जाता है, प्योर मॉडल से क्यों ये अलग हुए, क्यों इनको डिफ्रेंशिएट किया गया, हल्का सा हिंट मैंने आपको दिया था जब मैंने आपको ऑट टू को पढ़ाया था। आपको ऑट टू के बारे में हम मस्ट के साथ जान चुके हैं। आज जो हम आपको बताएंगे वो बताएंगे DARE, NEED और USED TO के बारे में। प्यारे बच्चों, जब मैंने ऑट टू के बारे में आपको बताया था तो मैंने आपको बताया था कि मॉडल की प्रॉपर्टी होती है। क्या प्रॉपर्टी होती है? जो प्राइम प्रॉपर्टी होती है कि मॉडल के बाद हमेशा बेयर इन्फिनिटिव आता है। बेयर इन्फिनिटिव का मतलब होता है first form of the verb, root form of the verb. लेकिन यहां पर देखिए प्यारे बच्चों, ऑट के बाद टू लगा हुआ है और टू के बाद हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाते हैं, तो इसीलिए ये प्योर मॉडल से सेपरेट हो गया, अलग कर दिया हमने इसको। ये हमने आपको बताया था। अब बात करते हैं DARE, NEED और USED TO की।
प्यारे बच्चों, ये क्यों अलग हुए? सबसे बड़ा रीजन ये है, ये जितने भी मॉडल हैं आपको दिखाई दे रहे हैं, ये एज ए मेन वर्ब भी यूज होते हैं, जबकि कोई भी प्योर मॉडल जो है प्यारे बच्चों वो मेन वर्ब के रूप में इस्तेमाल नहीं होता है। लेकिन ये DARE, NEED और USED TO, ये as a modal verb, verb भी यूज होते हैं और एज ए मेन वर्ब भी सेंटेंसेस में यूज होते हैं। और यही कारण है कि इनको मेन मॉडल से, जो हमारा प्योर मॉडल थे, उनसे हमने अलग कर दिया। सबसे बड़ा रीजन है प्यारे बच्चों। तो आइए सबसे पहले सीखते हैं हम DARE के बारे में। DARE, सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए प्यारे बच्चों कि DARE का मतलब क्या होता है। DARE का मतलब होता है प्यारे बच्चों टू चैलेंज। DARE का मतलब होता है टू बी ब्रेव अनफ। और DARE का मतलब ये भी होता है प्यारे बच्चों टू बी रूड अनफ। क्या मतलब हुआ? DARE का पहला मतलब है टू चैलेंज। जब हम कोई चुनौती देते हैं प्यारे बच्चों, किसी को चुनौती देने के लिए DARE का प्रयोग किया जाता है। DARE का मतलब टू बी ब्रेव अनफ, बहादुरी दिखाने के लिए, हिम्मत दिखाने के लिए, साहस दिखाने के लिए DARE का प्रयोग करते हैं। DARE का मतलब ही साहस दिखाना होता है। To be rude enough, DARE का मतलब यह भी है, मतलब दुस्साहसी होना। एक तो होता है साहस, साहस इन्हें पॉजिटिव सेंस में यूज किया जाता है प्यारे बच्चों, और दुस्साहस जो है वो नेगेटिव सेंस में यूज किया जाता है। तो आप साहसी भी होते हैं और आप दुस्साहसी भी होते हैं, और आप किसी को चुनौती भी देते हैं, तो इसका मतलब क्या है, आप वहां पर DARE का इस्तेमाल करते हैं। देखिए, सबसे पहले हम इसको एज ए मेन वर्ब सीखेंगे प्यारे बच्चों। मुख्य क्रिया के रूप में DARE का प्रयोग कैसे होता है as a main verb. Modal के रूप में हम बाद में सीखेंगे और फिर मैं आपको डिफरेंस बताऊंगा प्यारे बच्चों कि एज ए मेन वर्ब और एज ए मॉडल वर्ब जब ये यूज होता है तो क्या डिफरेंस होता है। तो देखिए, एज अ मेन वर्ब, मुख्य क्रिया के रूप में जब हम DARE का इस्तेमाल करते हैं, सिंपल सेंटेंस में करते हैं, अफर्मेटिव सेंटेंस में कैसे करते हैं।
Go on, I dare you to hold this big snake. ये देखिए प्यारे बच्चों, गो ऑन, जारी रखो। I DARE you, मैं तुम्हें चैलेंज करता हूं, मैं तुम्हें चुनौती देता हूं, to hold this big snake, इस बड़े सांप को होल्ड करने के लिए, चैलेंज करना। तो यहां पर DARE का मतलब क्या है? चैलेंज करना। प्यारे बच्चों, आपको यह भी पता होना चाहिए DARE की प्रेजेंट फॉर्म DARE होती है और past form dared, dared, dare, dare, dared, first form, second और थर्ड, ये भी आपको पता होना चाहिए। तो यहां पर हमने फर्स्ट फॉर्म का यूज किया है। गो ऑन, जारी रहो। I DARE you, मैं तुम्हें चैलेंज करता हूं, to hold this big snake, इस बड़े सांप को पकड़ने के लिए, इस बड़े सांप को पकड़ने के लिए मैं तुम्हें चुनौती देता हूं, टू चैलेंज। अब देखिए दूसरा एग्जाम्पल कोई और देख लीजिए प्यारे बच्चों। He dares to stand in front of you. ये देखिए यहां पर सब्जेक्ट हमारा सिंगुलर था लेकिन थर्ड पर्सन नहीं था प्यारे बच्चों, इसलिए हमने एस या ई एस नहीं लगाया। यहां पर हमारा ये सिंगुलर भी है और ये थर्ड पर्सन भी है, तो सिंगुलर है तो वर्ब भी आपकी सिंगुलर ही आनी चाहिए। Got it? Present indefinite tense का सेंटेंस है। He dares to stand in front of you, वह तुम्हारे सामने खड़ा होने की हिम्मत रखता है। टू बी ब्रेव अनफ, यानी he is brave enough to stand in front of you, वो इतना बहादुर है कि तुम्हारे सामने आकर के खड़ा हो सकता है। टू बी ब्रेव अनफ। अब टू बी रूड अनफ में देख लीजिए प्यारे बच्चों, She dares to call her husband a big fool. ये देखिए प्यारे बच्चों, she dares to call her husband a big fool. वो अपने पति को एक बड़ा मूर्ख कहने की हिम्मत रखती है या दुस्साहस रखती है, क्योंकि पति के सामने बोलना कोई साहस की बात तो होती नहीं है, दुस्साहस ही होता है। तो वो अपने पति के सामने बोलने का दुस्साहस रखती है, मतलब उसे बड़ा मूर्ख कहने का दुस्साहस रखती है। मतलब she is rude enough to call her husband a big fool, यानी वो इतनी ज्यादा रूड है कि अपने पति को वो मूर्ख भी कह सकती है। Got it? तो ये क्या है? दुस्साहस की बात हो रही है, यहाँ साहस की बात हो रही है, और यहाँ आप किसी को चैलेंज कर रहे हो प्यारे बच्चों। तो एज ए मेन वर्ब आपने देखा, और भी देख लीजिए, कोई एक आध एग्जाम्पल और देख लीजिए। The servant dares to disobey his master. नौकर जो है वो अपने मालिक की अवज्ञा करने का दुस्साहस रखता है, क्योंकि वैसे तो नौकर को चाहिए कि मालिक की आज्ञा का पालन करना चाहिए उसको, लेकिन वो उसकी अवज्ञा करने का दुस्साहस रखता है। साहस नहीं, वो दुस्साहस कहलाएगा प्यारे बच्चों। तो आपने देखा, इन सभी सेंटेंसेस में देखा DARE को एज ए मेन वर्ब देखा। अब यहां के स्ट्रक्चर से क्या पता लगा प्यारे बच्चों? देखिए, जब भी DARE को as a main verb use किया जाता है प्यारे बच्चों, तो ध्यान रखना, DARE plus to plus verb की फर्स्ट फॉर्म। DARE के बाद में ये देखिए, ये DARE आ गया, टू स्टैंड, टू लगा करके वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाई है। ये DARE आ गया, टू लगा करके वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाई है। ये DARE आ गया, ये मेन वर्ब है प्यारे बच्चों, ये मेन वर्ब है, और उसके बाद जो प्रयोग हुई है, ये वर्ब जो प्रयोग हुई है वो टू लगा करके वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्रयोग होती है।
इसका स्ट्रक्चर हमेशा ऐसा रहता है। आमतौर से टू लगा करके ही वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग किया जाता है प्यारे बच्चों। देखिए प्यारे बच्चों, अब इसको नेगेटिव सेंटेंस में यूज करते हैं एज ए मेन वर्ब। तो आइए उन्हीं का बना करके देख लेते हैं ताकि आपको समझने में आसानी रहे। The servant does not dare to disobey his master. इसका हमने सिंपल सेंटेंस लिखा था प्यारे बच्चों। क्या लिखा था? The servant dares to disobey his master. और ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का सेंटेंस है, तो जब इसका नेगेटिव बनाते हैं तो हेल्पिंग वर्ब लेकर के आते हैं। The servant does not dare to disobey his master, ये हमने इसका नेगेटिव बना दिया। She does not dare to call her husband a big fool. वहां पर आपने अफर्मेटिव सेंटेंस देखा था प्यारे बच्चों, और यहां पर मैंने उसका नेगेटिव बना दिया। वो भी प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का सेंटेंस था। तो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में आपको पता है कि यदि हमारा सब्जेक्ट जो है वो सिंगुलर हो और थर्ड पर्सन हो तो उसके साथ हम हेल्पिंग वर्ब डज का प्रयोग करते हैं। तो ये हमारा सिंगुलर भी है और थर्ड पर्सन भी, इसलिए हमने डज लगाया है। ये भी हमारा सिंगुलर भी है और थर्ड पर्सन भी है, इसलिए हमने नेगेटिव बनाते वक्त डज लगाया है। Got it? So easy. और अगर हम इन्हीं को इंट्रोगेटिव सेंटेंस के रूप में अगर बनाएं प्यारे बच्चों, इंट्रोगेटिव यानी प्रश्नवाचक वाक्य अगर हम बनाएं तो उसमें हम क्या करते हैं? हेल्पिंग वर्ब को बाहर ले आते हैं। सो सिंपल। देखिए, does the servant Dare to disobey his master. So easy. आप इसका इंट्रोगेटिव सेंटेंस भी बना सकते हैं। तो देखिए एज ए मेन वर्ब हम DARE का यूज देख रहे हैं प्यारे बच्चों, और हमने देखा साधारण वाक्यों में भी प्रयोग होता है, नेगेटिव वाक्यों में भी एज ए मेन वर्ब प्रयोग हो रही है, इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस के अंदर भी एज ए मेन वर्ब इसका इस्तेमाल हो रहा है। ये मैं आपको क्यों सिखा रहा हूं प्यारे बच्चों, ये इसलिए बता रहा हूं, जब हम मॉडल के रूप में DARE का यूज करेंगे तो इन सेंटेंसेस के साथ में मैं आपको दिखाऊंगा कि उनका मीनिंग सेम रहता है, कैसे रहता है, वही चीज मैं आपको बताऊंगा। तो मुझे उम्मीद है यहां तक आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे DARE को हम एज ए मेन वर्ब जो है वो यूज करते हैं। ये प्रेजेंट टेंस में मैंने आपको दिखाया, आप इसको पास्ट टेंस में यूज कर सकते हैं, आप इसको किसी भी टेंस के अंदर यूज कर सकते हैं। ये हमारी वर्ब की फॉर्म रहेगी। गॉट it? बिल्कुल इजी है। अब हम देखेंगे प्यारे बच्चों एज ए मॉडल DARE का प्रयोग। As a modal auxiliary DARE को हम कैसे यूज करते हैं। प्यारे बच्चों, जब मॉडल की बात आ गई है तो इसका मतलब क्या है कि मॉडल के रूप में अगर हम DARE का प्रयोग करते हैं तो उसके बाद हमें क्या लगाना है, बेयर इन्फिनेटिव लगाना है, मतलब root form of the verb लगानी है। Got it? आपको यह ध्यान रखना है प्यारे बच्चों, जब ये मॉडल के रूप में यूज होगा तो इसका प्रयोग हम अधिकतर नेगेटिव सेंटेंसेस और इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस में ही प्रयोग करते हैं। यानी साधारण वाक्यों में एज ए मॉडल प्रयोग नहीं किया जाता है प्यारे बच्चों। Got it? अगर साधारण वाक्यों में इसका प्रयोग करते भी हैं प्यारे बच्चों तो उस वाक्य की सेंस जो है वो नेगेटिव ही निकलेगी। ठीक है, सामान्यतः इसका प्रयोग नेगेटिव सेंटेंसेस और इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस में ही किया जाता है। तो आइए सेम एग्जांपल के द्वारा हम देखते हैं प्यारे बच्चों नेगेटिव सेंटेंसेस में। The servant dare not disobey his master. As a modal प्रयोग होगा प्यारे बच्चों तो ऐसे होगा। ये देखिए, ये आ गया आपका मॉडल और ये आ गई आपकी मेन वर्ब। अब ये मॉडल है और ये आपकी मेन वर्ब है प्यारे बच्चों। मॉडल, मॉडल के बाद बेयर इन्फिनिटिव यानी first form of the verb. Got it? जब एज ए मेन वर्ब इसी सेंटेंस में यूज हो रहा था प्यारे बच्चों तो कैसे हो रहा था? देखिए, the servant does not dare to disobey his master. जब हम DARE को as a main verb use कर रहे थे प्यारे बच्चों तो ऐसे कर रहे थे, मेन वर्ब के रूप में यूज कर रहे थे, तो उसके बाद जब हम आगे कोई वर्ब लगा रहे थे तो उसके साथ टू लगा करके हम वर्ब लगा रहे थे प्यारे बच्चों। लेकिन जब मॉडल के रूप में इसको हम यूज करते हैं तो उसके बाद में बेयर इन्फिनिटिव का ही इस्तेमाल होता है, लेकिन दोनों का मीनिंग सेम होता है प्यारे बच्चों। इसके मीनिंग में और इसके मीनिंग में कोई फर्क नहीं है। Got it? यही कारण है प्यारे बच्चों कि इनको हम DEFECTIVE VERBS भी कहते हैं। जब ये मॉडल के रूप में यूज होती है तो भी सेम मीनिंग रखती है, और जब ये मेन वर्ब के रूप में यूज होती है तो भी इनके मीनिंग में कोई फर्क नहीं आता। The servant dare not disobey his master, यानी उसकी अवज्ञा करने का साहस नौकर में नहीं है। The servant does not dare to disobey his master, इसका मतलब भी यही है। क्या मतलब हुआ कि नौकर जो है वो अपने मालिक की अवज्ञा करने का साहस नहीं रखता है, हिम्मत नहीं रखता है या दुस्साहस नहीं रखता है। Got it? दोनों का मीनिंग सेम रहता है, चाहे उसको हम एज ए मेन वर्ब के रूप में यूज करें चाहे मॉडल के रूप में यूज करें। लेकिन यूज के दौरान आपको यह देखना है प्यारे बच्चों, आप कैसे पहचानेंगे। देखिए यहां पर आपको हेल्पिंग वर्ब मिलेगी प्यारे बच्चों, जब एज ए मेन वर्ब ये यूज होगा नेगेटिव सेंटेंस में, अफर्मेटिव में नहीं। लेकिन आप ये ध्यान रखना प्यारे बच्चों कि अफर्मेटिव सेंटेंस में तो मॉडल के रूप में यूज होता ही नहीं। जहां पर अफर्मेटिव सेंटेंस में ये मॉडल के रूप में आपको, आपको ये यूज मिले तो आप समझ लेना कि वो मेन वर्ब के रूप में ही यूज हो रहा है। अफर्मेटिव सेंटेंस में DARE का प्रयोग जो है वो मेन वर्ब के रूप में ही यूज होता है। और नेगेटिव और इंट्रोगेटिव में आपको पहचानना बड़ा इजी हो जाएगा क्योंकि वहां पर आपको हेल्पिंग वर्ब मिलेगी। अब यहां पर देखिए, यहां पर हेल्पिंग वर्ब है तो ये मेन वर्ब है। अब यहां पर कोई हेल्पिंग वर्ब नहीं है प्यारे बच्चों और नॉट लगा हुआ है, क्योंकि नॉट बगैर हेल्पिंग वर्ब के तो आ नहीं सकता, मॉडल के बाद आ सकता है। तो इसका मतलब ये मॉडल हुआ और ये हमारी मेन वर्ब हुई। यहां पर ये हेल्पिंग वर्ब हुई, ये हमारी मेन वर्ब हुई और ये इन्फिनेटिव हुआ, the infinitive, to plus verb की फर्स्ट फॉर्म the infinitive होता है। Got it? So easy. Same आप दूसरा एग्जाम्पल से भी आप वही आप देख सकते हैं। She dare not call her husband a big fool. और एज ए मेन वर्ब इसके साथ साथ देख लो, she does not dare to call her husband a big fool. ये देखिए प्यारे बच्चों, यहां पर ये मॉडल के रूप में है, ये मॉडल, ये हमारी मेन वर्ब, मॉडल के बाद बेर इन्फिनेटिव, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। यहां पर ये हेल्पिंग वर्ब आ गई प्यारे बच्चों, ये हमारा यहां पर मेन वर्ब है और ये the infinitive है। बेर इन्फिनेटिव होता है विदाउट टू और the infinitive होता है प्यारे बच्चों टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। मीनिंग दोनों का सेम है, इसका और इसका। और यही सबसे बड़ा कारण है कि DARE को, NEED को या USED TO को, इनको DEFECTIVE VERB कहा जाता है प्यारे बच्चों।
Got it? तो as a modal negative sentence में आपने देख लिया। अब देखिए इंट्रोगेटिव सेंटेंस में कैसे प्रयोग करते हैं। देखते हैं प्यारे बच्चों कि इंट्रोगेटिव सेंटेंस में नेगेटिव सेंटेंस की तरह मीनिंग सेम रहता है या नहीं रहता। बिल्कुल रहता है। देखिए उसी का बनाते हैं आपका interrogative. Dare the servant disobey his master. और एज ए मेन वर्ब भी देख लीजिए, does the servant dare to disobey his master. यहां पर एज ए मॉडल है प्यारे बच्चों, ये देखिए मॉडल को हमने सब्जेक्ट से पहले लगा रखा है क्योंकि इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस में हम ऐसा ही करते हैं कि मॉडल को सब्जेक्ट से पहले लेकर के आते हैं। Dare the servant disobey his master. Second sentence में देखिए ये ये हमारी हेल्पिंग वर्ब है, ये हमारा सब्जेक्ट है, तो ये क्या हुई, ये मेन वर्ब हुई, लेकिन दोनों का मीनिंग सेम है प्यारे बच्चों। तो इस प्रकार हमने देखा कि एज ए मॉडल जब डेयर का प्रयोग किया जाता है या एज ए मेन वर्ब इसका प्रयोग करते हैं, नेगेटिव और इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस में मीनिंग जो है वो सेम रहता है, और अफर्मेटिव सेंटेंसेस में हम एज ए मॉडल डेयर का प्रयोग करते नहीं है प्यारे बच्चों। तो आप बड़ी आसानी से सेंटेंसेस में इसको पहचान सकते हैं कि कैसे डेयर का प्रयोग। आप इसमें कोई एक आध एग्जाम्पल और देख सकते हैं प्यारे बच्चों। How dare you insult me, मेरी बेइज्जती करने की तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई। तो इस प्रकार के सेंटेंसेस जो हाउ से स्टार्ट होते हैं, आपको इनमें सरप्राइज मिल सकता है, आपको सरप्राइज हो सकता है, आप स्पीकर का एंगर भी हो सकता है प्यारे बच्चों। How dare you insult me, how dare you Touch me, तुम्हारे मुझे छूने की हिम्मत कैसे हुई? तो इस प्रकार के सेंटेंसेस बहुत ज़्यादा बोले जाते हैं प्यारे बच्चों, स्पोकन इंग्लिश में काफ़ी इस्तेमाल होता है एज ए मॉडल। ये देखिए, ये मॉडल है प्यारे बच्चों, ये हमारा मॉडल, ये हमारा सब्जेक्ट, ये हमारी मेन वर्ब, दोनों सेंटेंसेस में यहाँ पर टच है, यहाँ पर इंसल्ट। तो ये भी इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस हैं जो हाउ से स्टार्ट है, ये भी इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस हैं प्यारे बच्चों। ये विद मेन वर्ब के साथ है और ये मॉडल के साथ है। तो इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस में भी आपने देख लिया, जब हम यूज करते हैं तो as a main verb use करते हैं DARE का, तो सेम मीनिंग रहता है, कोई फर्क नहीं रहता। और यही सबसे बड़ा कारण है इनको DEFECTIVE VERBS कहा जाता है। और यही सबसे बड़ा कारण है प्यारे बच्चों, आप इनको SEMI MODALS के कैटेगरी में लेकर के आते हैं या MARGINAL MODALS की कैटेगरी में लेकर के आते हैं, क्योंकि मॉडल के बाद ये इस रूल को तो मानते हैं, मॉडल के बाद बेयर इन्फिनिटिव आता है, ठीक है, ऑट टू नहीं मानता, USED TO नहीं मानता, लेकिन DARE और NEED दोनों के दोनों इस बात को मानते हैं कि मॉडल के बाद बेयर इन्फिनिटिव आता है। लेकिन ये किस बात को नहीं मानते प्यारे बच्चों, ये एज ए मेन वर्ब भी यूज होते हैं, जबकि और कोई भी मॉडल जो है वो मेन वर्ब के रूप में यूज नहीं होता है। ये मिस्ट्री है इसके पीछे, ये रहस्य है जो आपको मालूम होना चाहिए। Got it? तो आइए प्यारे बच्चों, अब हम देखते हैं नेक्स्ट मॉडल हमारा NEED के बारे में। तो प्यारे बच्चों, अब हम देखेंगे NEED। बिल्कुल सेम ऐसे ही NEED का यूज होता है जैसे आपने DARE का किया है। मीनिंग का डिफरेंस है, मीनिंग का आपको पता है, NEED मैंने क्या होता है, आवश्यकता। तो ठीक इसी तरह से एज ए मेन वर्ब भी यूज होता है NEED, और एज ए मॉडल भी होता है। एज ए मेन वर्ब ज्यादा डिटेल में नहीं जाएँगे। जैसे for example, he needs to go to the hospital to meet his friend. एक एग्जाम्पल और देख लीजिए प्यारे बच्चों, he needs to speak slowly. यहां पर देखिए प्यारे बच्चों, ये as a main verb use हो रहा है। प्रेजेंट टेंस में आपको पता है जब हमारी, हमारा सब्जेक्ट सिंगुलर और थर्ड पर्सन होता है तो उसके साथ वर्ब भी जो है वो सिंगुलर ही आती है। ही नीड्स टू गो, और यहां पर भी वही, जब as a main verb use होता है तो नीड के बाद हम टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाते हैं। जब इसको as a main verb use किया जाता है तो उसके बाद आगे जो वर्ब आएगी हमारी वो टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी। ही नीड्स टू गो, उसे जाने की आवश्यकता है। कहां पर? टू द हॉस्पिटल, हॉस्पिटल में, to meet, meet his friend, अपने फ्रेंड से मिलने के लिए। उसका फ्रेंड बीमार होगा तो उसको हॉस्पिटल में अपने फ्रेंड से मिलने के लिए जाने की आवश्यकता है। नीड का मतलब क्या होता है? आवश्यकता। He needs to speak slowly, उसको धीरे बोलने की आवश्यकता है। मान लीजिए कोई आदमी तेज़ तेज़ बोल रहा है और आप उसको सजेस्ट कर रहे हैं कि इतना तेज़ बोलने की यहाँ पर ज़रूरत नहीं है, तो आप उसको बोल सकते हैं कि you need to speak slowly. Got it. तो एज ए मेन वर्ब देख लीजिए, आपने देखा मेन वर्ब का क्या स्ट्रक्चर, ठीक वैसे ही जैसे DARE का था। ये मेन वर्ब है हमारी नीड के रूप में, और ये हमारा the infinitive use हो रहा है प्यारे बच्चों। Got it. Without to be use हो सकता है अगर हम आगे कोई और वर्ब ना लगाएं प्यारे बच्चों, जैसे I need it, इसके बाद कोई और वर्ब हमने नहीं लगाई, इसके बाद हमने डायरेक्ट ऑब्जेक्ट लगा दिया, तो उसके बाद टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म नहीं है। आप इसको ऐसे भी मेन वर्ब के रूप में यूज कर सकते हैं। लेकिन अगर इसके बाद और कोई वर्ब आती है प्यारे बच्चों तो वो the infinitive ही आएगी। Got it. तो एज ए मेन वर्ब अगर हम इसका नेगेटिव बनाना चाहें प्यारे बच्चों तो यहीं पर देख लो, he does not need to go to the hospital to meet his friend. आप इसका नेगेटिव बनाओ, he does not need to speak slowly. आप इसका इंट्रोगेटिव भी बना सकते हैं, does he need to go to the hospital to meet his friend, does he need to speak slowly. फिर एस हट जाएगा प्यारे बच्चों।
Got it? Do I need it? So simple. As a modal, जैसे आपने देखा था प्यारे बच्चों, DARE को देखा था, हम इसका प्रयोग भी नेगेटिव एंड इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस में ही करते हैं। नेगेटिव और इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस में ही NEED का प्रयोग एज ए मॉडल किया जाता है। देखिए यहीं पर प्रयोग करते हैं। He need not go to hospital to meet his friend. ये हो गया इसका नेगेटिव। यहां पर देखिए प्यारे बच्चों, ये हमारा मॉडल है और ये हमारी मेन वर्ब है। मॉडल के बाद बेयर इन्फिनेटिव, मेन वर्ब, टू नहीं लगा हुआ है। प्यारे बच्चों, अगर हम इसका नेगेटिव मेन वर्ब के रूप में बनाएं तो हम क्या बनाया था हमने? He does not need to go to the hospital या he need not go to the hospital, दोनों का मीनिंग सेम है। चाहे आप मेन वर्ब के रूप में डज लगा करके बना लो, चाहे इसको मॉडल के रूप में नेगेटिव लगा करके बना लो, मीनिंग सेम रहेगा। यानी इसका बिहेवियर भी बिल्कुल वैसा ही है जैसा हमने DARE का बताया है आपको। ऐसे इंट्रोगेटिव के अंदर आप देख लो प्यारे बच्चों, मान लीजिए हम इसका इंट्रोगेटिव बना रहे हैं, NEED he speak slowly, ये बन गया इसका इंट्रोगेटिव। एज ए मॉडल, ये अगर इसका इंट्रोगेटिव उसके रूप में हम बनाते, मेन वर्ब के रूप में बनाते, तो does he need to speak slowly. दोनों के मीनिंग में कोई डिफरेंस नहीं है प्यारे बच्चों। जैसे DARE के केस में आपने देखा था, ऐसे ही NEED के केस में भी कोई डिफरेंस नहीं होता।
तो एज ए मॉडल नीड का प्रयोग आवश्यकता के लिए किया जाता है, ठीक है। वैसे नेगेटिव में और इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस के अंदर ही यूज किया जाता है। हम बहुत बार नेगेटिव सेंटेंस में इसका प्रयोग करते हैं। You need not go there, मनाही करने के लिए। You need not go there, आपको वहाँ जाने की आवश्यकता नहीं है। बहुत बार हम किसी काम के लिए किसी व्यक्ति को मना करते हैं तो हम नीड मॉडल का यूज करते हैं। स्पोकन इंग्लिश में you needn't go there, need I go there, क्या मुझे वहाँ जाने की आवश्यकता है? You needn't go there, तुम्हें वहाँ जाने की आवश्यकता नहीं है। तो एज ए मॉडल हम नीड का प्रयोग ऐसे करते हैं प्यारे बच्चों। Got it? बहुत आसान है, जैसे DARE का किया वैसे ही नीड का प्रयोग हुआ। और चूँकि जब एज ए मेन वर्ब में जो नेगेटिव और इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस होते हैं और मॉडल के रूप में नेगेटिव और इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस होते हैं प्यारे बच्चों, दोनों का मीनिंग सेम रहता है। इसी कारण से DARE और नीड को DEFECTIVE VERBS कहा जाता है। समझ में आ गया? बहुत ही आसान है। अब बात कर लेते हैं USED TO। तो प्यारे बच्चों, आप देखते हैं हम USED TO को एज ए मेन वर्ब कैसे यूज करते हैं। I have used this pen many times. ये देखिए, मैं इस पेन का प्रयोग बहुत बार कर चुका हूँ। I have used this pen many times. Simple sentence. आप नेगेटिव बना सकते हैं, I have not used this pen many times. मैंने इस पेन का प्रयोग बहुत बार नहीं किया है। आप इसका इंट्रोगेटिव भी बना सकते हैं, have I used this pen many times. तो एज ए मेन वर्ब आप USED TO को प्रयोग कर सकते हो प्यारे बच्चों। ये देखिए, ये हेल्पिंग वर्ब है हमारी, ये हमारी मेन वर्ब है यहाँ पर, ठीक है। अब बात करते हैं इसकी as a modal. As a modal प्यारे बच्चों कहाँ पर प्रयोग होता है USED TO का? Past habitual action, यानी आपकी कोई अतीत की आदत है, रही है, आप उसको व्याख्यात करने के लिए यूज टू का प्रयोग करते हो। कैसे भला? Before marriage I use to drink a lot. विवाह से पहले मैं बहुत ज़्यादा शराब का सेवन किया करता था। तो क्या हुआ, ये पास्ट की जो हैबिट है ये उसको एक्सप्रेस करने के लिए है। Got it? तो पास्ट की हैबिट को व्याख्यात करने के लिए हम यूज टू का प्रयोग करते हैं। कोई ज़्यादा यूज नहीं है प्यारे बच्चों इसके। और क्या यूज हो सकता है? दूसरा जो यूज है इसका, to express existence of anything in past. Past में किसी भी चीज के अस्तित्व को व्याख्यात करने के लिए भी इसका प्रयोग किया जाता है प्यारे बच्चों। जैसे for example, there used to be a big pond here. मान लीजिए आप किसी गांव में जाते हैं और आप बहुत साल के बाद में आप वहां पर जाते हैं तो और आपने वहां पहले एक बहुत बड़ा तालाब देखा था, और आप किसी को फिर क्या बोलेंगे? There used to be a big pond here, यहां पर एक बहुत बड़ा तालाब हुआ करता था। यानी टू एक्सप्रेस एग्जिस्टेंस, किसी भी चीज का अस्तित्व, ऑफ एनीथिंग, कोई भी चीज है उसका अस्तित्व जो अतीत में था उसको व्याख्यात करने के लिए भी यूज टू का प्रयोग एज ए मॉडल किया जाता है प्यारे बच्चों। बस मुख्यतः यही दो यूज होते हैं इसके। आप इसका कोई और एग्जाम्पल भी ले सकते हैं। A big fair used to be held here when I was young. जब मैं नौजवान था तो एक बहुत बड़ा मेला जो है वो यहाँ पर भरा करता था, हुआ करता था। तो पास्ट में किसी चीज़ के एग्जिस्टेंस के बारे में आप बता रहे हैं, बिग फेयर के बारे में, बहुत बड़े मेले के बारे में आप बता रहे हैं कि जब आप जवान थे तो एक बहुत बड़ा मेला यहाँ भरता था। तो बस यही दो यूज़ होते हैं प्यारे बच्चों, as a modal use to के, या तो पास्ट की हैबिचुअल एक्शन को बताया जाता है या फिर पास्ट में कोई चीज़ का एग्जिस्टेंस रहा है, कोई चीज़ का अस्तित्व रहा है, उसको बताने में इसका प्रयोग किया जाता है। Got it? तो प्यारे बच्चों ये था हमारा मॉडल के ऊपर लास्ट लेक्चर, और मुझे उम्मीद है कि आपको DARE, NEED और USED TO के बारे में अब कोई भी संदेह नहीं रहेगा और आप इनको बड़े आराम से किसी भी सेंटेंस में जब ये as a main verb use हो रहे होंगे या एज ए मॉडल यूज हो रहे होंगे तो आप इनको बिल्कुल पहचान लेंगे। और ये भी आपने सीख लिया कि कहां पर DARE और NEED का और USED TO का एज ए मॉडल यूज होता है। ये देख लिया प्यारे बच्चों आपने कि नेगेटिव और इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस में, ये भी नेगेटिव और इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस में और USED TO का प्रयोग तो आपने देख ही लिया प्यारे बच्चों। सिंपल सेंटेंसेस के अंदर कहाँ यूज हो रहा है, पास्ट की हैबिट के बारे में और पास्ट के अंदर कोई चीज़ एग्जिस्ट करती थी आप उसको बता रहे हैं तो उसके बारे में भी USED TO का प्रयोग होता है। सो इजी। तो ये था प्यारे बच्चों आपका semi modal, marginal modals और you can say defective verbs. तो इस बार हमारी मास्टर एक्सरसाइज रहेगी प्यारे बच्चों, जिसके अंदर हम अधिकतर मॉडल्स डालेंगे, उसको बड़े ध्यान से करना है। आपने अगर कोई भी मॉडल का वीडियो लेक्चर मिस किया है प्यारे बच्चों तो सबसे पहले उसको देखना, बिल्कुल हिट एंड ट्रायल मेथड के ऊपर आपको नहीं जाना है और फिर आपको उस मास्टर एक्सरसाइज के ऊपर जाना है और फिर उसको कंप्लीट करना है। Got it? Thank you very much. Have a nice day.